तो फ्रेंड्स इस video me ham aapko बताऊंगा, अगर आपका Auto Switch आपके Dol starter को automatic on off नहीं कर पा रहा है तो आप उसको कैसे ठीक करेंगे। फ्रेंड्स अगर आपके Auto Switch में faulty indication आ रहा है या not healthy का इंडिकेशन आ रहा है या उस Auto Switch का इंडिकेशन ब्लिंक कर रहा है तो फ्रेंड्स वो Auto Switch उन तीनों कंडीशन में आपके Dol starter को ऑपरेट नहीं होने देगा। तो फ्रेंड्स उस टाइम में उस Auto Switch में क्या प्रॉब्लम होता है, क्या फॉल्ट क्रिएट होता है, सब कुछ इस video के अंदर जानेंगे। फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए जो हमारा ये Auto Switch है यहाँ पे ब्लिंकिंग हो रहा है और फ्रेंड्स इस Auto Switch का जो स्विच है इसको हमने ऑटो पे सेलेक्ट किया है, लेकिन जो हमारा ये Auto Switch है ये हमारे इस स्टार्टर को ऑन नहीं कर पा रहा है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। साथ ही फ्रेंड्स जब इस Auto Switch को हम मैनुअल के ऊपर सेलेक्ट करते हैं उस टाइम में भी हमारा स्टार्टर यहाँ से मैनुअली ऑन ऑफ नहीं होता है। तो फ्रेंड्स इस Auto Switch में क्या प्रॉब्लम है और आप इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करेंगे, इस video के अंदर मैं आपको सबसे asan tarika बताऊंगा। तो फ्रेंड्स हमारे इस video को लास्ट तक देखिएगा। साथ ही फ्रेंड्स अगर आप हमारे चैनल्स पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑल को क्लिक कर लीजिएगा, जिससे कि हमारे आने वाले सारे नए video का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलते रहेगा। तो चलिए फ्रेंड्स video को फ्रेंड्स ये हमारा L&T company का M K one dual starter है। वहीं फ्रेंड्स जो हमारा ये Auto Switch है ये हमारा L&T company का एस जेड फाइव है। फ्रेंड्स इस Auto Switch से हमारा यहाँ पे छः वायर बाहर निकल रहा है। फ्रेंड्स देखिए जो हमारा ये Auto Switch होता है ये दो टाइप्स में आता है, एक Auto Switch से सात वायर बाहर निकलता है और एक Auto Switch से छः वायर बाहर निकलता है। फ्रेंड्स अगर आपके पास सात वायर वाला है, छः वायर वाला कोई भी Auto Switch है, अगर उसमें इस तरह का प्रॉब्लम है तो आप उसको आसानी से ठीक कर सकते हैं। Video को लास्ट तक देखिएगा। फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए जो हमारा ये Auto Switch होता है, इस Auto Switch को काम करने के लिए हमको इसमें बराबर थ्री फेज का पावर सप्लाई देना होता है। उसके लिए फ्रेंड देखिए यहाँ पे क्या हुआ है, देखिए जो हमारा इस स्टार्टर का यहाँ पे इनकमिंग सप्लाई है आर वाई बी का, इसी इनकमिंग सप्लाई से हमको क्या करना होता है, इस Auto Switch को पावर सप्लाई देना होता है। तो फिर यहाँ पे देखिए हमने आर के साथ आर को, वाई के साथ वाई को, बी के साथ बी को कनेक्ट किया है, लेकिन फिर भी हमारा ये Auto Switch kaam nahi kar raha ha. तो फ्रेंड्स मैं आपको एक चीज़ यहाँ पे बता देता हूँ, देखिए जब भी आपके Auto Switch में इस तरह का प्रॉब्लम आए, आपका Auto Switch अगर फॉल्टी शो करे तो वहाँ पे आपको एक दो तरह से इसको चेक करना है। फ्रेंड्स सबसे पहले आपको क्या करना है, देखिए जिस स्टार्टर में आप इस Auto Switch को लगाए हैं आपको चेक करना है कि उस स्टार्टर में बराबर थ्री फेज का पावर सप्लाई आ रहा है कि नहीं। उसके लिए फ्रेंड्स आपको क्या करना है, देखिए आपको टेस्टर लेना है और देखिए यहाँ पे हमारा आ रहा है सप्लाई, फिर हम यहाँ पे वाई में भी लगा रहे हैं तो सप्लाई आ रहा है और यहाँ पे देखिए रेड में भी लगा रहे हैं तो सप्लाई आ रहा है, मतलब हमारा तीनों फेस में यहाँ पे बराबर सप्लाई आ रहा है। फ्रेंड्स अगर आपके पास मीटर है तो आप मीटर से भी चेक कर लीजिए, आपको इस तीनों फेस में बराबर सप्लाई आना है। अगर कोई भी फेस का सप्लाई मिस हो जाएगा, कोई भी फेस अगर कट जाएगा, नहीं आएगा, तो उस कंडीशन में भी आपका Auto Switch faulty दिखाएगा और यहाँ पे इंडिकेशन ब्लिंक होगा और उस टाइम में आपका Auto Switch आपके स्टार्टर को ऑन ऑफ नहीं कर पाएगा। तो फ्रेंड्स ऐसे ही चेक करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए हमारा तीनों फेस बराबर आ रहा है, फिर भी हमारे इस Auto Switch में यहाँ पे इंडिकेशन ब्लिंक हो रहा है। अब फ्रेंड्स मैं आपको बताता हूँ, अगर आपके इस Auto Switch को अगर बराबर फेस का सीक्वेंस नहीं मिलेगा, अगर मान लीजिए अगर आर वाई बी के जगह पे वाई बी या आर बी इस तरह का भी अगर फेस मिलेगा तो वहां पर भी ये Auto Switch आपका काम नहीं करेगा। फ्रेंड देखिए होता क्या है, जब आप अपने Auto Switch को किसी भी स्टार्टर के अंदर इंस्टॉल करते हैं तो फ्रेंड जो हमारा पावर सप्लाई आता है जिससे कि हम अपने स्टार्टर को पावर सप्लाई देते हैं, उसमें फ्रेंड्स क्या होता है, जब हमारा मेन जो हमारा पावर सप्लाई होता है ग्रिड सप्लाई, वो कभी कभी उसका वायर टूट जाने से या मेंटेनेंस के टाइम में क्या होता है, हमारा उसका फेस चेंज हो जाता है। उस कंडीशन में भी क्या होता है, हमारा ड्यूअल स्टार्टर चलते चलते बीच में काम करना बंद कर देता है और ये Auto Switch हमारे स्टार्टर को चालू नहीं कर पाता है। तो फ्रेंड्स वहाँ पे बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन हो जाता है, उनको लगता है कि हमारा Auto Switch तो पहले से काम कर रहा था तो इसका फेस का प्रॉब्लम नहीं हो सकता है, ये हमारा Auto Switch ही ख़राब हो जाता है। पर ऐसा कुछ भी नहीं है, जब भी आपका Auto Switch रनिंग में इस तरह का प्रॉब्लम आ जाए, अगर फॉल्टी शो करने लगे, तो आपको फ्रेंड्स क्या करना है, सिंपली क्या करना है, देखिए आपको सप्लाई को बंद करना है और बंद करने के बाद किसी भी दो वायर को, जैसे फ्रेंड देखिए हम क्या करेंगे, यहाँ से इस येलो कलर के वायर को यहाँ से निकालेंगे और रेड कलर के वायर को क्या करेंगे हम यहाँ से निकालेंगे। फ्रेंड्स आपको क्या करना है, बिल्कुल ही एक बार चेंज करके देखना है, क्योंकि कभी कभी हमारा ग्रिड से भी सप्लाई चेंज हो जाता है। आपको क्या करना है फ्रेंड्स, यहाँ पे येलो कलर के वायर को रेड में लगाना है और क्या करना है, यहाँ पे आपको रेड कलर के वायर को येलो में लगाना है। फ्रेंड्स आप ब्लू कलर का भी चेंज कर सकते हैं, इससे कोई दिक्कत नहीं है। करने के बाद फ्रेंड्स क्या करना है, इसको आपको बढ़िया से टाइट कर देना है। अब फ्रेंड्स हम क्या करेंगे, अपने इस स्टार्टर के सप्लाई को चालू करेंगे और देखेंगे अब हमारा Auto Switch काम कर रहा है कि नहीं। फ्रेंड्स अब हम क्या करेंगे, सप्लाई को चालू करेंगे। चालू करने के बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हैं जो हमारा इंडिकेशन पहले ब्लिंकिंग कर रहा था वो यहाँ पे क्या हो रहा है, इंडिकेशन बराबर ग्लो हो रहा है। तो फ्रेंड्स आपको क्या करना है, कभी भी आपके अगर Auto Switch में फॉल्टी शो करे, चाहे वो कोई भी Auto Switch हो, तो आपको पहले तीनों फेस चेक करना है। अगर तीनों फेस बराबर है फिर भी अगर फॉल्टी अगर शो कर रहा है, रनिंग कंडीशन में अगर बंद हो गया है, तो वहाँ पर आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है। आपको एक बार इस वायर को चेंज कर लेना है। हो सकता है आपका मेन सप्लाई भी चेंज हो सकता है या अगर ग्रिड का सप्लाई चेंज हो जाएगा तो उस कंडीशन में भी ये प्रॉब्लम आता है। तो आपको यहाँ से चेंज करना है और चेंज करने के बाद फ्रेंड्स क्या होगा, जो आपका ये Auto Switch होगा वो हो सकता है सही हो जाएगा अगर इसमें अंदर से कुछ प्रॉब्लम नहीं हुआ होगा तो। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए हमारा इंडिकेशन बराबर ग्लो हो रहा है। अब फ्रेंड्स हम देखेंगे जो हमारा ये स्टार्टर पहले चालू नहीं हो रहा था, अब ये चालू हो रहा है कि नहीं। फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए हम इसको मैनुअली ऑन करेंगे क्योंकि यहाँ पे हमने मैनुअल के ऊपर सेट करके रखा है, तो हमारा स्टार्टर देखिए मैनुअली ऑन हो रहा है और फिर यहाँ से ऑफ करने से ऑफ हो रहा है। वहीं फ्रेंड्स जब इस Auto Switch को हम ऑटो में सेलेक्ट करेंगे तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए ये Auto Switch हमारे इस ड्यूअल स्टार्टर को ऑटोमेटिक ऑन कर दिया है। और वहीं फ्रेंड्स जब इस ड्यूअल स्टार्टर का सप्लाई कट जाएगा तो वहां पे फ्रेंड्स क्या होगा, ये Auto Switch हमारे इस स्टार्टर को ऑटोमेटिक ऑफ कर देगा। और फिर फ्रेंड्स जब दोबारा सप्लाई आएगा तो वहां पे फ्रेंड्स क्या होगा, जो आपका ये Auto Switch होगा आपके स्टार्टर को तुरंत चालू नहीं करेगा। वहां पे जो आप इस Auto Switch का ऑन डिले सेटिंग होगा, आप उस सेटिंग को जितना मिनट पे सेट करके रखेंगे ये उतना मिनट डिले होने के बाद तब जाके आपके स्टार्टर को चालू करेगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए हम 0.5 मिनट पे सेट किए हैं, तो जैसे ही हमारा 30 सेकंड पूरा होगा ये Auto Switch हमारे स्टार्टर को फिर से ऑटो में चालू कर देगा और हमारा स्टार्टर बराबर वर्क करेगा। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हैं जैसे हमारा 30 सेकंड पूरा होगा हमारा स्टार्टर यहाँ से ऑन हो जाएगा। तो फ्रेंड्स जो हमारा ये Auto Switch है ये Auto Switch बराबर काम कर रहा है, जो कि पहले नहीं कर रहा था। वहीं फ्रेंड्स अगर आपके पास 7 वायर वाला या 6 वायर वाला Auto Switch है, अगर आप उस Auto Switch का कनेक्शन करना इस ड्यूअल स्टार्टर में नहीं जानते हैं तो हमने उसके ऊपर भी एक प्रॉपर वीडियो बनाया, वीडियो आपको ऊपर आई बटन मिल जाएगा, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके वहां पे देख लीजिएगा।
तो उम्मीद है फ्रेंड्स आप इस video को समझ गए होंगे। फिर भी अगर आपके मन में कोई भी डाउट है, अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं तो आप हमको कमेंट कर सकते हैं, मैं आपका जरूर हेल्प करूंगा। चलिए मिलते हैं एक नए video के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।